Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का HindiMirror पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हम लेकर आए हैं। तो ये डेट शीट है, अभी आई है। SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY ने अपनी जो आपकी अंक सुधार परीक्षा होनी है, जिन्होंने अभी अपने फॉर्म फिल किए थे फ़िलहाल में, तो उनकी डेट शीट आ चुकी है। तो वैसे तो मुझे लगता है ये डेट शीट आपकी टेंटेटिव ही रहेगी, फाइनल डेट शीट नहीं रहेगी, लेकिन फिर भी आप ये मान के चलें कि आपके जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने हैं वह दस तारीख से होने हैं। बीए के और BCom, BSc प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष, तीनों ही वर्ष के अलग-अलग यहाँ पर दिया गया है। तो अगर आपने अपना फॉर्म फिल किया था तो डेट वाइज मैं आपको सारे सब्जेक्ट के बारे में बता देती हूँ, कौन-कौन सी डेट में आपके जो है पेपर होने वाले हैं। चलिए विस्तार से समझाते हैं। और समझाने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि जब आप हमसे जुड़ेंगे तभी आप तक ये सारी जानकारी पहुंचेगी और महत्वपूर्ण जानकारी हमेशा HindiMirror की तरफ से दी जाती हैं। तो इसके लिए आपको शेयर करना है और साथ में लाइक भी करना है, क्योंकि आप लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तभी ये सभी स्टूडेंट तक जानकारी पहुंच पाती है। बहुत ही स्टूडेंट्स हैं जिनकी बैक लगी थी और जिन्होंने अंक सुधार परीक्षा कार्यक्रम अपना डाला था। तो चलिए बता देते हैं आपको कौन-कौन सी डेट में आपका कौन-कौन सा एग्ज़ाम आने वाला है या होने वाला है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर इन्होंने दिनांक डाला है, फिर इसके बाद कक्षा है, उसके बाद फिर आपका विषय है और परीक्षा का जो आपका टाइमिंग रहेगा वह रहेगा नौ से बारह बजे तक, ठीक है। यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये है BA, BSc, BCom प्रथम वर्ष के जो संस्थागत नया पाठ्यक्रम, ठीक है, नया पाठ्यक्रम वाले जो स्टूडेंट्स हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो है दस तारीख में बीए प्रथम वर्ष, BA, BSc प्रथम वर्ष। आप एक चीज़ जान लीजिए कि जो डेट शीट आप हमेशा से देखते आ रहे हो वही डेट शीट हमेशा SRI DEV SUMAN की आपको देखने को मिलती है। बस क्या होता है यहाँ पर डेट चेंज हो जाती है, क्लास चेंज हो जाती है, बाकी यहाँ पर जो सब्जेक्ट हैं वो ऐसे ही रहते हैं, जो आपके पेयर बने होते हैं यहाँ पर वो सेम ही रहते हैं। तो यहाँ पर बीए प्रथम वर्ष का हिंदी, इतिहास, राजनीति विज्ञान, दर्शनशास्त्र, संस्कृत, भूगोल, कला, गृह विज्ञान, मनोविज्ञान सभी प्रथम प्रश्न पत्र एक ही दिन होने हैं बीए प्रथम वर्ष के। जिन स्टूडेंट्स की प्रथम वर्ष में बैक थी तो वो यहाँ से अपना देख सकते हैं। BA, BSc का भी एक ही दिन ये प्रथम प्रश्न पत्र होना है और टाइमिंग आपका रहेगा नौ से बारह।
अब आप सोच रहे होंगे कि इतने सारे सब्जेक्ट ये एक ही बार में कैसे हो सकते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए कि आप एक ही सब्जेक्ट में अपनी बैक फिल करते हैं, पेपर आपको दोनों ही देने होते हैं। जब आपने अपना फॉर्म फिल किया होगा तो आपने ये चीज़ देखी होगी कि वहाँ पर दो सब्जेक्ट आपके शो हो रहे थे और दो में से आपने एक का ही फॉर्म फिल किया होगा और आपको एक में ही एग्ज़ाम देने होते हैं, लेकिन पेपर आप दोनों ही देते हैं, फर्स्ट भी और सेकंड भी। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई किया जाएगा, आपकी जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। अब आते हैं ग्यारह तारीख में, यानी कि ग्यारह जनवरी में B A B S C, B S C का प्रथम वर्ष, BCOM का प्रथम, BA का प्रथम वर्ष और BA BSc का प्रथम वर्ष। यहाँ पर सारे सब्जेक्ट आपको शो हो रहे हैं। यहाँ पर आपका सेकंड जो पेपर होना है वह ग्यारह तारीख में, यानी कि नेक्स्ट डे ही आपका सेकंड पेपर हो जाएगा सारे सब्जेक्ट का। इसके बाद यहाँ पर तेरह तारीख में जो आपके सब्जेक्ट शो हो रहे हैं, यानी कि बारह, सॉरी यहाँ पर ये बारह, ग्यारह और बारह में यहाँ पर है ये। यहाँ पर जो ग्यारह तारीख में है वो ये वाला पेपर है और बारह तारीख में ये वाले पेपर हैं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। बारह तारीख में ये नीचे वाला है, सिर्फ यहाँ पर ये, ये वाला है आपका, ये वाला आपका ग्यारह में ही जा रहा है। फिर यहाँ पर चलते हैं तेरह तारीख में। तेरह तारीख में आपका क्या है, यहाँ पर BA BSc प्रथम वर्ष, ये सारे सब्जेक्ट आपको शो हो रहे हैं। BSc प्रथम वर्ष, BCOM प्रथम वर्ष, यहाँ पर BA आपका ख़त्म हो चुका है। फिर सोलह तारीख में BA का जो पेपर है गणित, रक्षा विज्ञान, सांख्यिकी का है। फिर यहाँ पर आपका सत्रह में BSc प्रथम वर्ष, ये सारे सब्जेक्ट आपको शो हो रहे हैं, आप चेक कर सकते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं और कौन-कौन से सेक, अब ये तो थी आपकी प्रथम वर्ष की। अब चलते हैं हम द्वितीय वर्ष पर। प्रथम वर्ष आपको दिखाई दे रहा होगा, ये लिखा हुआ है यहाँ पर प्रथम वर्ष के लिए था। अब चलते हैं सेकंड ईयर पर। अब आप देख सकते हैं ये आपका नेक्स्ट है, तो इसमें BA BSc BCom second year के जो स्टूडेंट्स हैं और जिन्होंने अपना बैक और अंक पर सुधार परीक्षा कार्यक्रम फिल किया है, तो उसमें नौ से बारह भी आपका ही पेपर होना है और आपके एग्ज़ाम भी दस तारीख से ही शुरू हैं। BA second year BA का जो पेपर है, जैसे आपके फर्स्ट ईयर का है वैसे ही सेम बिल्कुल डेट शीट यहाँ पर सेकंड ईयर की शो हो रही है। तो आपका भी प्रथम प्रश्न पत्र सारे ही सब्जेक्ट का यहाँ पर होना है दस तारीख को। फिर यहाँ पर जो आपका ग्यारह में शो हो रहा है वही सेम है। ग्यारह तारीख में BA BSc और BCOM का द्वितीय वर्ष के जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर सारे सब्जेक्ट हैं। सेकंड पेपर आपका ये यहाँ पर होना है।
अब यहाँ पर वही चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए यहाँ बारह तारीख में ये वाला जो पेपर है ये आपका होना है बारह में और ग्यारह में आपका होना है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। क्लियर है सबको? चलिए आगे चलते हैं। अब तेरह तारीख में, तेरह तारीख में सेम ही है, बीएससी द्वितीय वर्ष, BCOM द्वितीय वर्ष, बस यहाँ तक का है ये। इसके बाद आपका फिर सोलह तारीख में BA,BSc द्वितीय वर्ष, ये सब्जेक्ट हैं आपके। फिर सत्रह तारीख में यहाँ से यहाँ तक आपके ये सब्जेक्ट हैं। तो मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स को क्लियर हो चुका होगा जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं। अब थर्ड ईयर के जिन्होंने अपना बैक फॉर्म फिल किया था उनके लिए बता देते हैं उनके एग्ज़ाम कब कब और कौन से सब्जेक्ट का कहाँ होना है। अब देखिए SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY ने जो BA,BSc तृतीय वर्ष के स्टूडेंट्स हैं उनका पुराना पाठ्यक्रम, नया और पुराना दोनों एक साथ है, क्योंकि थर्ड ईयर में दोनों ही सिलेबस एक साथ चले थे। तो जिनकी बैक जो पुराने वाले सिलेबस वाले हैं उनकी भी और साथ में जो इनका नया सिलेबस है, दोनों का जो टाइमिंग इन्होंने रखा है वह रखा है एक से चार बजे तक। तो जो वो वाले फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर होना है उनका होना है नौ से बारह और आपका होना है एक से चार। ध्यान रखिएगा अपना टाइम। अब यहाँ पर जो आपको टाइमिंग के साथ साथ डेट शो हो रही है, दस तारीख में आपका भी पेपर वही सेम सब्जेक्ट है जो यहाँ पर दिए गए हैं आपके, और आपके ग्यारह तारीख में ये सब्जेक्ट का आपका पेपर होना है। चेक कर सकते हैं जिस जिसके जो पेपर हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बारह तारीख में जो शो हो रहा है ये वाले आपके सेकंड पेपर का शो यहाँ पर हो रहा है। अर्थशास्त्र, अंग्रेजी द्वितीय प्रश्न पत्र, फिर यहाँ पर गणित विज्ञान द्वितीय प्रश्न पत्र, ये वाला ऊपर का है, ठीक है। अब आगे चलते हैं आपके तेरह तारीख में जो सब्जेक्ट शो हो रहा है यहाँ पर बीएससी और BCOM का और बीए का, यहाँ पर इतना ही यहाँ पर है ये, ठीक है, इतना यहाँ पर है। फिर इसके बाद सोलह तारीख में यहाँ से ये वाला पेपर है। तो आगे इसमें आपका सत्रह तारीख में देख सकते हैं आप वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, सारे सब्जेक्ट तृतीय पेपर यहाँ पर आपका दिया गया है। जिनके तृतीय पेपर हैं वो लास्ट में है, सेकंड पेपर तक यहाँ तक ख़त्म हो चुका है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है सभी स्टूडेंट्स के लिए, और मुझे लगता है जितने भी SRI DEV SUMAN UTTRAKHAND UNIVERSITY के स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। जो स्टूडेंट्स पास हो चुके हैं और जो नहीं हुए थे उनके लिए आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे उनको पता रहे कि डेट शीट उनकी आ चुकी है। वैसे मुझे लगता है ये भी टेंटेटिव रहेगी, लेकिन फिर भी आप इस भरोसे ना रहें कि टेंटेटिव रहेगी, क्योंकि आज तीन तारीख हो चुकी है और दस तारीख में ज़्यादा दिन नहीं है, एक ही सब्जेक्ट है आपका। अच्छे से तैयारी कीजिए और सभी के लिए हमारी शुभकामनाएँ हैं कि सभी अच्छे से पास हों, अच्छे नंबरों से हों और नेक्स्ट क्लास में आपको बैठने का मौका मिले। बैठ तो आप रहेंगे ही, लेकिन आप अच्छे से पास होके नेक्स्ट क्लास में अच्छे से बैठे। चलिए बने रहिए HINDI MIRROR के साथ, लाइक कीजिए और शेयर जरूर कर दीजिएगा इस वाले वीडियो को, क्योंकि आपके शेयर करने से किसी तक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी पहुँच सकती है। तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में जिन स्टूडेंट्स की क्वेरीज है ज़रूर भेजिए। आपकी जो भी जितनी भी क्वेरीज हैं, जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं, सबका समाधान HINDI MIRROR की तरफ से ज़रूर किया जाएगा।